तेमिशकर साथियों मैं निशान नाने क्लासे से यूट्यूब चैनल पे आप सबी साथियों का हादिक स्वागत करता हूँ जैसा कि आप सबी को पता है जो हमारी सीरीज चल रही थी करंट अफेर वीजन की उसी सीरीज को कर्टीनियू करते हुए मैं आज आपके सामने लेके आया हूँ 20 मार्च 2024 के जितने भी मोश्ट इंपोर्टन्ट करंट अफेर के क्यूस्टन है उन सब का हम करेंगे रिवीजन ठीक है तबी साथियों से उमीद है ये कलास सुबह आपने नाना कलासेश के ओफिशल यूट्यूब चैनल के उपर गुरु देव के द्वारा पढ़ ले होगी ठीक है पढ़ेंगे कलास शुरू करने से पहले सभी साथियों से अंदरोद है आप इस कलास को लाइक और शेयर कर दें ताकि सभी अब्यार्थी कलास का फाइदा ले सकें ठीक है तो आई चलिए शुरूआत करते हैं साथियो क्यूस्टन नंबर एक क्या कह रहा है क्यूस्टन नंबर एक के अंदर दे रखा है साथियों राजस्तान के परसिद खिलाडी रजच चुहान का संबंद किस खेल से है किसका राजस्तान के परसिद खिलाडी है रजच चुहान उनका खेल कौन सा है उनका संबंद किस के साथ है आपके सामने उप्शन दिये हैं किस खेल से है तो आपने सबस्वा क्लास देखिया तो आप साथ के साथ उतर कुमेंट वोक्स के अंदर दे रखो तो इसका संबंध है किसके साथ है इनका संबंद का संबंद है तीरंदाजी के साथ में ठीक है किरंदा जी के साथ में हैं किसका ये संबंध है रज्य चोहान का क्यूस्टन नमबर नेक्स्ट के अंदर क्या दे रखा है राज्य सरकार के द्वारा सरपंच परदान जिला परमुख बांदे में दस परतिशत की वरदी की गई है अब उन्हें परतिमा वेतन मिलेगा किसके र सरकार के द्वारा जो सरपंच होते हैं परदान होते हैं जिला परमुख होते हैं कि सारो का सारा पंचाईती राज की आजाता है पाग नमबर 9 के अंधर अनुसूची नंबर 11 के अंदर भी की पूरी पूरी पॉलिटिकल में ने रानकल स्च की ओफिशियल यूट्यूब के चैनल के उपर करवा रखे हैं 50 वीडियो तो आप वहां से जाके इसका अगर बेसिक जानकरी प्रापत करना चाते हो तो कर सकते हो अभी जो नई निती है सरकार के अकोर्डिंग उनके तहत इनको वेतन कितना मिलेगा तो आप्शन आपके सामने दे रखे हैं जो जिला परमुख होता है या जिला परिशत जिसको बोलते हैं उनको कितने मिलेंगे 15,180 रुपए परती माः परदान होते हैं जो 25 समीति के अंदर राजनीतिक परमुख होता है उसको कितने रुपए मिलेंगे उनको मिलेंगे 6,000 बैतर रुपए तो ये 3 के 3 कथन क्या है साथियो 3 के 3 कथन सही है यानि उपरोग तो सभी क्या है उपरोग तो सभी सत्य कथन है ठीक है जो जिला परमुख होगा उसको कितने मिलेंगे उनको म तो आप इन तीनों को याद रखोगे किस्टन आ सकता है एक्जाम के अंदर ठीक है तो इस नमर नेक्स्ट के अंदर क्या देर रखा है साथियों नेक्स्ट के अंदर दिया गया है किस पुलिस परशाशन की रेंज ने लोकसबा चुनाव के मद्या नजर अपरादियों की तरब पकड़ के लिए उपरेशन निर्बिया शुरू किया गया था तो किस जिला पुलिस ने किया गया था ये किस ने किया था ये किया था बर्तपुर ने किस ने किया था बर्तपुर जिला पुलिस ने किया था ठीक है कि इतना कर दिया गया है तो कितना कर दिया गया है आपको बताना है साह हेंजार किया गया है 95 600 उपै किया गया है PHP 8500 उपनогодा कि 530 उना कितना किया इस सथियो 5600 उपने कितना गया गया है पहले कितनी थी पहले थी 5000 सजार और अब कितनी कर दी गैं बुड़ाके 65100 उपन प доп हुआ है इस पीटनी क्भत ओर दीग Εपक इतने कर दीगीय concur 665 रूपई ठीक है आज किसे न fabrics next नेक्स्ट के अंदर क्या घर रखाया coh घुक्षियों नबर नेक्स्ट के अंदर जह गटवे रीकली के चेहां अट तो आप सभी कोमेंट वॉँक्स की अंदर इसका उत्तर देंगे आपके पास 10-15 सेकंड का समय है आगे की जो क्लास आएगी ना इसी परकार से मैं आपको परसन पढ़के 10-15 सेकंड का टाइम दिया करूंगा तो आप सबी सहत्यों से अनुरोध है ताकि आपका रिवीजन भी अच्छे से हो जाएगा और आपको जो क्यूस्टन है वो याद रहने भी लग जाएंगे ठीक है ऐसे तो फिर मैं परसन बढ़के मैं उतर लगवा देता हूं तो फिर आपका देखने कर देखा तो आपने सुबह हुई है नाने क्लासेस के ऑफिशल यूटूब चैनल के उपर वाप साथ की साथ इसके उतर दिया गरो कोमेंट बॉक्स के अंदर ता कि आ तर्तम में साइटी का गठन किया है ठीक है तो नमबर नेक्स्ट राजस्तान के नए मुख्य सची बनाए गए है किसको बनाए गए है को मेंट बॉक्स के अंदर उत्तर दीजिएगा विनु गुपता को सी एस राजन को सुदांश्पंत को या रोहित कुमार सिहां को किसको बनाया गया है तो किसको बनाया गया है जो राजस्तान के नए मुख्य सची बनाए है वो बनाए है शुदांश्पंत जी को किसको बनाया गया है आपके लिए क्यूस्चन है इन्होंने किस मुख्य सचीव का पद बार संबाला था यानि इससे पहले राजस्तान के जो मुख्य सचीव थे आपको उनका नाम बताना है ठीक है और इन्होंने जो पद बार संबाला था किस दिना को संबाला था ये भी क्यूस्चन आ सकता है तो आप संबंधिते सत्या कथन बताई है यानी गत्स साइड दिस्ञेट क्या दे रखें हैं उन्से सब्वानिते मनाया जाता है वो किस दिन मनाया जाता है यह नहीं किडिया दिवस मनाया जाता है वो किस दिन मनाया जाता है वो 20 मार्च को मनाया जाता है विश्यव वानी की दिवस मनाया जाता है वो 21 मार्च को मनाया जाता है और अंतराश्रिय महिला दिवस मनाया जाता है वो 12 जनवरी को तो आपको इन में से जो एसत्या कथन बताना है एसत्या कथन बताईए इन में से एसत्या कथन कौन सा है तो इन में से कौन सा एसत्या कथन हो जाएगा साथियो जो हैपिनेस डे है वो आज 20 मार्च को मनाया जाता है ठीक है टिडिया दिवस मनाया जाता है वो भी 20 मर्च को मनाया जाता है और विश्यववानी की दिवस मनाया जाता है वो भी 21 मर्च को मनाया जाता है लेकिन अंतराष्ट्रिय महिला दिवस है वो किस दिन मनाया जाता है वो 12 जनवरी को नहीं मनाया जाता 12 जन्वरी को कौन सा दिन मनाया जाता है स्वामि विवेकानद'ृ जैन्ति मनाया जाती है look कौन सी स्वामी विवेकानद जैनती मनाई जाती है ठीक है स्वामी विवेकानद जैनती मनाई जाती है 12 जन्वरी को और विश अंतराश्री है महिला दिवस कब मनाया जाता है यह मनाया जाता है साथियो आठ मार्च को मनाया जाता है का करनाया जाता है 8 मार्च को बनाया जाता है तो इन में वहत्ति हमारे क्या हो जाएगा साथि को भाया सथी कैंट था है था तो यह थे हमारे आज के क्यों सऽे हमारे नानig लाशिज की add की उपड़र को टार रेह चल रही थीक है तो यह तो हमारी आज की कलास अगर आपको लास अच्ची लगती defect या तो कलास को लाइक करें अपने दोस्तों के शाष शेयर करें अगर आप नान अनकला से शिफजूे के कानल पर नई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स अग्स सब्सक्राइब करें झाल झाल